टॉप कॉलिटी और कंसिस्टन पर्फोर्मेंस के लिए सिल्फ सिल्वर पॉंक्स एड मोटर्स नाम याद रखना न्यूस कैपिटल ना विशेश प्रसारण ना अंगी भूत उसास्त्री जय मेहता सामवेदी काली बालक सर्वबक्तों नू अभिबादन करूछू आजे आठमा नोर्ता ना दिवशे मा भगवती आज्यशक्ती महा गवरीनू स्वरूप निरूपन मा भगवतीनी कथा माताजीनी पूजा माताजीनी अर्चना केविरीते करी शकाए ए आपने समझीशू भगवती आज्यशक्ती महा गवरी बिजु कोई नहीं पड़ ए मा भगवती आज्यशक्ती पारवती छे मा भगवती आज्यशक्ती पारवती स्वरूप ज्यारे हता क्यारे देत्योंनों संहार करवा माटे थाई भगवान शिवे एमने काल स्वरूपनू वर्दानर पन करियो हतू अने अन्य देवी देवताओनी उर्जाथी युक्त थाई अने मा भगवती आज्यशक्ती पारवती ना स्वरूपनी अंदर थी ज अनेक अनेक उर्जाओ प्रगट थाई जेना माध्यम थी आजेपन सचराचर विश्व चाले छे जेना माध्यम थी अत्यारेपन समग्र विश्व शक्ती थी अभीभूत छे एवी महा शक्ती एटलेके महा गवरी जे आठमा नवरात्रेनी अंदर आपणे जेनी उपासना करिये छे माताजी नी उपासना केविरीते करी शकाई तो माताजी नी उपासना नी अंदर सर्व प्रथम आपणे कोईपन देवी नी उपासना करिये एटले नू महत्व जानवू जुईए तो ज्या सुधी कोईपन देवी नू महत्व जानता नथी त्या सुधी एट देवस्वरूप साथे आपणने कोईपन प्रकार नी प्रीती थती नथी प्रेम थतो नथी एम भगवती आद्यसक्ती नू वरणन करता महागवरी नू वरणन करता देवी भागवत आदी प्राचिन ग्रंथो येव कहे छे कि जारे भगवान संकरे औने भगवान नारायने भगवान ब्रह्माजी ए त्रिलोकी नाथे देवतागणो ए पोतानी शक्ती पारवती ने समर्पित करी औने मा भगवती ए आद्यसक्ती ए धुम्रलोचन, चंड, मुंड, रक्तबीज, इत्यादी दैत्यों नो वद कर्यो एनुँ शरीर जे छे ए श्याम पडियू छे मा भगवती काल शक्ती ने धारण करवाना कारणे भगवती आद्यसक्ती नो स्वरूप एक कालो बने छे अने आ काला वर्णना कारणे ज आपने जोई शक्क्येचिक ब्रह्म्हांड मा एकज रंग, एकज कलर एवो छे जेनी अंदर अन्य कोईपन कलर पोता नी उपस्तिती दर्शावी शक्तो नभी ये मात्र कलर छे कालो अने कालरात्री स्वरूपे मा भगवती आद्यसक्ति ए अनेक दुष्ट देत्योंनो समभार कर्यों, देत्यों सैनानों समभार कर्यों, अनेक देत्य गणों थी अधरा लोकने, अप्रुथिवी लोकने एमा थी बचावी अने मा भगवती आद्यसक्ति काली स्वरूपा, एक काली शक्ती, ए दुर्गा शक्ती जारे पार्वतीना स्वरूप मा समाई छे, त्यारे मा भगवती आद्यसक्तिनों स्वरूप छे, स्याम बने छे, कालू बने छे जैना कारणे अन्य देवता गणोनी नजर मा भगवती उपर पड़े बगवान शंकर नी नजर ए मा भगवती पारवती उपर पड़े ज्यारे माताजीनु स्वरुप छे एक कालू बन्यू छे अपने बदा चानिये शेके बगवान संकर एक गोर वर्ण छे उजडा स्वरुप वाडा छे एले माताजीनु काली स्वरुप कोई पन व्यप्तीना दामपत्य जीवन नी अंदर पती अने पतनी एक बिजानी साते संवाद करी शके एम विश्वनो सौथी मुटो संवाद तो अने शक्तीनो संवाद बतावामा आभियो से तंत्र मार्गनी उत्पत्ती एचाहे नाथ संप्रदाय होई वेद कालीन तंत्र संप्रदाय होई अत्वा दिक्षित संप्रदाय होई पन ए तंत्र संप्रदाय जो कोई आधार भूत ग्रंथ उपर चालता होई ते ग्रंथ रुद्रया मल तंत्र और जैनी अंदर शीव अने स्वरुप जोई अने मंद हास्य करेशे जैना कारणे मा भगवती आद्यिसकती स्वरुपा पारवतीने थुड़ूक माठू लागेशे पन सहजताथी स्वस्त थाइ ए भगवान ने प्रश्ण करेशे प्रभु परमात्मा सु मारू आस्वरू पाचु गोरु वर्ण ने प्राप्त नो करी शके त्यारे भगवान शिव, भगवान महादेव, भगवान शंकर, भगवान निलकंठ मा भगवती आध्य सक्ती ने तपस्चरिया करवानू कहे शे महा भगवती आध्य सक्ती पारवती ए निर्जन वननी अंदर जै अने कठोर तपस्चरिया करे शे आ कठोर तपस्चरियाना अंगी भूत महा पारवती स्वरूप पाशे त्रिलोकी नाथनू एक दिव्य तेजोमै स्वरूप जेने आपडे दत्तात्रय स्वरूप कहिए शे ए भगवान दत्तात्रय स्वरूप साथे भगवान नारायन भगवान शंकर अने भगवान ब्रम्हाजी त्रणेनू एक श्वरूप एटलेके दत्तात्रय स्वरूप त्यां प्रगट थाई और अने माँ भगवती आद्य सकती आ त्रिलोकी नाथ भगवान दत्तात्रय ने वंदन करेशे अने दत्तात्रय भगवान जे अगोर शाधनाना परम उपाशक छे विश्वा आखानी अंदर कोई पन गुरु परम्परा चालती होई पन एक गुरु परम्परानों महासागर एकले भगवान दत्तात्रय परमात्मा अनि ए दत्तात्रय परमात्मा भगवती आदी सक्तीने मान सरोवरनी अंदर स्नान करवानों सुचन करेश अने भगवती आती सक्ती भगवान ना दर्शन करी पाचो पुतानो वर्ण प्राप्त करवा माटे थई हिमालाई नी उपर कैलास पासे आवेला मानसरोवर नी अंदर जै मा भगवती स्नान करेश सामान्य जनु अत्वा सामान्य मनुष्य नी कोई शक्ती नधी के ये मानसरोवर नी अंदर स्नान करी शक्ते कारण के त्यां हाड थिजावती ठंडी नो प्रकोप छे ए जग्या अती दुर्गम अने अती पवित्र छे अनि ये मानसरोवर नी अंदर भगवती आधी सक्ती स्नान करे अने स्नान करी अने पाछा बहार आवे त्यारे मा भगवती पारवती ये पाछा पोताना पुर्ण स्वरूप ने पाछु धारन करे छे एम इस नान करवाना मात्यम्ती माताजीनों सरेरनु जे काल स्वरुपतु तिया त्या स्थान्त थाई छे अने मा भगवतीनु पुर्णह गोर वर्ण गवरी स्वरुपा पाचु प्राप्त थाई छे माते माताजीने त्या महा गवरी कहवा मा आवे छे एज महा गवरीना हाथे सुम्भ औने निशुम्भ नामना बे जैतियों जे हता एनो वाराफर्ती संहार थाईलो सास्त्रों मा बतावा मा आवे छे सासना त्रायते इती सास्त्रम तो सास्त्रना वचोनों ने जारे आपणे अनुशरिये छे त्यारे एज सुम्भ औने निशुम्भ वाराफर्ती देवीनु उपहास करता देवी साथे युद्ध करे अने मा भगवती आदी सक्तीना क्रोध स्वरुप्थी सुम्भ औने निशुम्भ नामना बनने देत्य अप्रुथिवी लोकुपर सांत बने छे निस्ते जवने छे औने भगवती महागवरिये सुंभ औने निसुंभ ना आतंक माथी पाताड भूताड औने स्वर्ग ने बचावियू छे इंद्राधिक देवी देवताओने पाचु पूतानु राज्य औने पद प्रदान कर्यू छे रुषिमुन्योंने अभईवचनर पन कर्यू छे औने साथे साथे मनुस्योंने साधनार पन करवा मावीश माताजी पाचा महा गवरी स्वरूपे प्रगट थाए त्यारे एमना असवार माटे थाई सिम्ह नही पन त्यां पाचा नंदी महराज इटलेके व्रुषब आवे छे अने व्रुषा रूड थाई चतुरहस्त धारीनी मा भगवती आद्यसक्ती महा गवरी एना उपर विद्यमान थाई छे कलीकाल नी अंदर गुजरात प्रांत नी अंदर एने भगवती आदी सक्ती उमिया पन कहवा मा आवे छे उमा स्वरुप ने पन ए बगवती महा गवरी साथे वरणन करवा मा आवे छे सर्खावा मा आवे छे कारण के महा गवरीनू स्वरुप अत्यंत सांत अने प्रसन चित्त छे माटेज नवरात्री ना आठमा नवरात्री एज गणी बदी गन्याती जनो अत्वा गणा बदा मनुष्यो ए माताजीने नेवेद्य प्रथा अथी माताजीने संतुष्टी करावे छे एटले के आठमा नोरते माताजीने नेवेद्य प्रदान करे छे ए नेवेद्य नी अंदर नव प्रकार नी अलग अलग वान गियो जे माताजीने अती प्रिय छे उगराधी उग्रस्वरूपने तिक्त पदार्थो अने सांतस्वरूपों ने ठंडा पदार्थो दधी छे इत्याधी बदी वस्तू अरपण करवा माँ आवे छे दूद अरपन करवा मा आवे छे, खीर अरपन करवा मा आवे छे, एम अलगलक कूल शंप्रदाईनी मान्यता अनुसार मा भगवतीने अलगलक प्रकारना नैवेत्यों क्या धराववा मा आवे छे हवे माताजीनी उपासना के विरिते करवी, तो सास्त्रों मा वरणन कराविया अनुसार, सास्त्रों मा वरणन बतावियू छे, ते प्रमाने महागवुरीनू अनुष्टान रात्रीना संध्या समय थी ज आरंभ करवू, अने प्रातक काडना सुर्योदै सुधी, मा भगवती आदि सकती पासे उपासना करवी, तो उपासना नी अंदर सेनों पाठ करी सकाए, तो के दुर्गा अश्टोत्तर स्तोत्र नों पाठ करी सकाए, दुर्गा मानस पुजानों त्यां अगडि पाठ करी सकाए, अथवा तो दुर्गा सब्तसती नों त्यां पाठ करी सकाए, ज दुर्गा सब्तसती थी माताजी उपर अभिशेक करवा मा आवे जलनी अंदर केशर, अपराजिता, दुर्वा, जासुद ना पुस्प अथवा जाते बनायेलू हलदर्यू कंकुजो एनी अंदर पदरावी माताजी उपर दुध युक्तव पदार्थोत बारा जो माताजी न दुधनो अभिशेक अति प्रिय छे, दुधनो नैवेत्य अति प्रिय छे, माते माताजी ने दुधनी बनावेली वान्गियों, अथवा तो खीर, अथवा तो दुधपाक धरावामा आवे जे नी उपास्ना करवा थी, जीवन नी अंदर केतु ग्रहती लगती समस्याओ न अन्त आवेश अने जीवन नी अंदर ज्या गणाबधा व्यक्तियों जे विदेश नी इच्छा राखेचे परदेश गमन नी इच्छा राखेचे जो ए महागवरीनु अनुष्टान करवा मा आवे तो सर्वबाधा विनेर मुक्तो दनधान्य सुतान विता मनुस्यों मत प्र ए व्यक्तिना ए साधकना जीवन नी अंदर ए भक्तना जीवन नी अंदर आवी रीते माता जीनिक क्रुपा प्राप्त धाई छे ए परदेश गमन सारी रीते करी शके छे ए परदेश नी अंदर पन अन्न अने जल उपर पोतानु नी अंत्रण राखी शके छे मा भगवती आती सकती महा गवरी नुस्थान सरिर्णी अंदर सहस्त्रा दल चक्र नी अंदर अथवा तो गणा तंत्रमार्गी सिद्ध पुरुषोयु बतावामा आवे छे के आपणा सरिर्णी अंदर रहेली इंगला पिंगला अने सुसुम्णा नामनी जे नाडी छे एना अंतरगत सुसुम्णा नाडी जे स्वासने एक समान अवस्तानी अंदर लावे छे साइन्टिफिकली योग क्रियातवारा समझिये तो एक शमये स्वासो स्वासनी क्रियानी अंदर व्यक्ती मात्र कोईपन एकज नस्कोराथी स्वास लई शके अथवा तो एकज नस्कोराथी स्वासने छोडी शके अर्धो कल्लाक कल्लाक नी अंदर जारे होरा बढ़ बदलातू होई त्यारे गणी वखत जम्णा नस्कोराथी स्वास लेवाई औने डाबा नस्कोराथी छोडी ये छे अने डाबा नस्कोराथी लई अने जम्णा नस्कोराथी स्वासने छोडिये छे जारे जम्णा नस्कोराथी स्वासो स्वासनी क्रिया चालू होई त्यारे व्यक्तिनी सुरियन आडी एक्टिव होई छे अने डाबा नस्कोराती जारे स्वासो स्वासनी क्रिया चालू होई त्यारे व्यक्तिनी चंद्र नाडी त्या एक्टिव होई छे पन बनने नसकोराथी एक साथे स्वास लिता होई, एक साथे स्वास छुडता होई, क्यारे व्यक्ति मात्र नी सुसुम्णा नाडी क्या एक्टिव होई छे माटे अपड़ा सास्त्रकारोय संतोय कहुँ छे के व्यक्तिये जीवननी अंदर क्यारे असत्यानू आचरण न करवू जुई बनी सके त्यांसुदी सत्य वचनों जु बोलवा जुई कोकने सारू लागे कोकने प्रिया लागे इवी मदुरवानी जु बोलवी जुई जारे स्वासो स्वासनी आवी साथे क्रिया थती होई व्यक्ति मात्रा जीवननी अंदर ए सुसुमना नाडी एक्टिव बने त्यारे ए व्यक्ति जे बोले ए वस्तू फडिभूत बनती होई छे सत्य बनती होई छे माटेज मुटा मुटा संतो दिभ्य पुरुषो पुताना मुख थी वदारे पड़तू बोलता नथी ए मौन क्रियात वारा माताजीनी उपासना करता होई छे अत्वा मौनने पालवानू अति प्रिय राखे छे कारण के एमना जीवननी अंदर महागवरीनी कृपाथी सुसुमना नाडी एक्टिवेट होई छे बिजु एक मात्यम एवु बतावा माव्यू के व्यक्ति मात्रनू सहस्त्रादल कमण जारे खिलेलू होई क्यारे ब्रह्मांड नी कौस्मेटिक उर्जा ब्रह्मांड नी जे उर्जा छे ए व्यक्ति धारण करवा माटे थाईने योग्य बने छे जारे ब्रह्मांड नी अलवकिक शक्ति जे धरा उपर अविरत पने वहती होई छे ये व्यक्ति एने दारण करे क्यारे व्यक्ति क्थोब उर्जा वालो बने छे शक्तिशाली बने छे ए कोटी एटलेक करोडो मनुस्य नी अंदर कोई एकाद दुरलब व्यक्ति ने आवि सित्धी प्राप्त धाई छे महागवरी नी उपासना करवाथी महागवरी नू मंदिर क्या आवेलू छे तो कासी नगर नी अंदर कासी विश्वनात महादेव नू मंदिर जे छे तेना थी नजीक मा अन्नपुर्णा ना मंदिर ने पण महागवरी नू मंदिर क्यावा मा आवे छे एथी आगल कासी नी अंदर बिंदू माधाव नामनी जग्या ज्या भगवान क्रश्णनानू नानकडू बालस्वरूप छे एनी नजीत मंगला गवरी माताजीनु मंदीर बतावा मा आवियू छे ए बीजु कोई नहीं पणा महा गवरीनु मंदीर छे मंगला गवरीनी उपासना कदाच कोई ना लगनन थया होई एवी इचछित कन्याओ लगन शुख प्राप्त करवा माटे थहीं जो महा गवरीनु व्रत धारन करे अत्वा महा गवरीनु व्रत नु पालन कले तो सिगरादी सिगर शिवपुरुष एने वर्वा माटे थाई प्राप्त धाई जे एने योग्य वर्णी प्राप्ती धाई जे लगन इच्छुक कन्याओ ये खास करी अने मंगला गवरीनी उपासना करवी जुए मंगला गवरीनी उपासना करवाथी एना मनमा इच्छेला सिव पुरुष्णी एने प्राप्ती धाई जे पत्नीम मनोरमाम देही मनोवृत्तान उशारिणीम तारिणीम दुर्गसंसारं सागरच्य कुलोध भवान एम माताजीनी उपासना करवाथी मा कात्यायनी महा कालरात्री अथवातो महागवरी इत्यादीनी उपासना करवाथी इच्छेत पुरुष्ण अथवातो स्त्रीनी प असार थाई छे आनंद मही बने छे अने गुद्राती वडवाओ कायम केता कि जो देवी नी कुरुपा होई तो असार संसार पन आपड़ा माटे कंसार स्वरुप बने छे एम मा महागवरी नी उपासना करवा माटे थै माताजीनु गट स्थापन जियां करवा मा आवेलू होई त्यां सुन्दर्म जाना बाजोटू पर पीत वस्त्र अथवातो भगवारंगनु वस्त्र त्यां अगड़ी पाथरी एना उपर अक्षत नू स्थापन ये अक्षत कु आत्रमक्वू भोज पत्रदवारा अथवा तो देवी चंडिकानु अथवा तो देवी अंत्रत्यां स्तापित करी एना उपर मानस पुजाना पाठ करवा अथवा कोई साधक ने आवा दिव्य अथवा मुटा मुटा स्तोत्र नथी आवडता तो सु ये माताजीनी उपासन ना करी शके करी शके माताजीनी पासे माताजीनों महा मंत्रचे सरवमंगल मांगलिये शिवे सरवाद साधिके सरण्ये त्र रात्री नी अंदर आठ दिवस सुदी दस हजार अथवातो बार हजार जाप करवा मां आवे तो ये यंत्र शक्ती त्यां जागरूत बने छे औनि ये भक्तनू त्यां कल्यान करवा वाली बने छे महा गवरी नी उपासना करवा थी पोताना पित्रू ने दुरलब त्यां प्राप्त धाईजे महा गवरी नी उपासना करवा थी वेदोनू अती गुडाधी गुड तत्व एक गवरी स्वरूपा बिंदू स्वरूपा एमा भगवती नी कृपा त्यां प्राप्त धाईजे माटे महागवरी नी उपास्नानू अनेरू महत्व एक कलकत्ता गुजरात इत्यादी प्रांतो नी अंदर विशेश महत्व छे आठमा नोर्ता नी अंदर माताजी ने आपणे नेवेद्य अरपन करिये छे भुप्त भोजन अरपन करिये छे अने देवी स्वरूपने त्या तुरुप्त करवा माँ आवे छे एवु कहवा माँ आवे के कोई व्यक्ती जात्रा ये गयो होई अने चार धाम माथी कई शकाई यमनोत्री गंगोत्री नो जडलावी अने पोताना घर नी अंदर गटस्तापन करियो होई जियां जवारा वाविया होई त्यांगडी ये जवारा उपर कदाच महागवरी ना दिवशे त्यांगडी गंगाजल नो चाटन करवा मावे त्यांगाजल चाटवा मावे जवाराने गंगाज़ पिवडावा मा आवे अथवा तो कैलास दुल्ल बेवी कैलास मानसरोवर नी यात्रा करी होई अने मानसरोवर नुझ जड लावी जो त्यां छाटवा मा आवे तो ए साधक ना जीवन मा तो ठीक पन एना आखा वंशनी अंदर क्यारे पन कोई क्रुष्ण वर्ण एटले कालो व्यक्ती जनम लेतू नथी अथवा तो कोई कोड़ी एटले कोड रोग थी युक्त बनतू नथी चरम रोगों नुझ त्यां शांती प्रदानता थाई छे महागवरी नी उपासना करवा थी साधक ना जीवननी अंदर चरम रोग ने अनु संधान मा कोईपन प्रकार युक्त थाईला व्यक्तियों चरम रोग थी मुक्ति ने प्राप्त थाई छे अत्यारे आपणे जोईये छे कि खास करियाने मनुस्य नी अंदर खरजवु दादर कांके प्रदुशन युक्त वातावरणना करने आपणा चर्म उपर असर थाई अने चामडी नी अंदर अनेका अनेक रोगो असाध्य रोगो जन्मले अने अनेक दवाओ करिया छती छता प पुजाकरवाम आवे तो साधकना जीवननी अंदर क्यारे चर्म रोग थतो नथी अने दुरलब सित्धेनी प्राप्ति थाई शे जैकाली जैमाताजी